Cyber crime के बहुत सारे प्रकार होते हैं। जी हाँ, और अलग-अलग तरीके से अलग-अलग गतिविधियों के माध्यम से लोगों को परेशान करना, लोगों को लूटना, लोगों के पैसे निकालने जैसे काम किए जाते हैं। इसी से संबंधित कानून आया इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000। अभी फिलहाल कितने प्रकार के क्राइम हो रहे हैं और क्या पनिशमेंट है, इस टॉपिक पे अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले जो आपको जरूरी ध्यान में बात रखनी है वो होती है एक्सेस से रिलेटेड या हैकिंग से संबंधित। इसमें होता यह है कि बिना किसी राइटफुल पर्सन के, अगर मान लीजिए कंप्यूटर मेरा है, लैपटॉप मेरा है, हो सकता है वकालत से संबंधित या कानून से संबंधित काफी सारे डेटा या फाइल या डॉक्यूमेंट्स मेरे ऐसे हों जो मैं किसी और को नहीं देना चाहता, नहीं दिखाना चाहता, और उसकी कॉन्फिडेंशियलिटी मेरे लिए बहुत जरूरी है। कोई और जो उसका एक्चुअल ऑनर नहीं है, मेरी बिना परमिशन के मेरे सिस्टम को हैक करता है, मेरे लैपटॉप को, कंप्यूटर को हैक करता है और इलीगली, गलत तरीके से, अवैध तरीके से ब्रीच करता है मेरे सिस्टम की प्राइवेसी, मेरे कंप्यूटर की प्राइवेसी, मेरे नेटवर्क की प्राइवेसी। इसे हम लोग कहते हैं अनऑथराइज्ड एक्सेस एंड हैकिंग। इसी प्रकार के और भी कुछ अपराध हैं जिनके बारे में हम करेंगे बात। अगर आप नए हैं, आपको करना है सब्सक्राइब। Onlinelegaladvice आपका अपना चैनल है। आप शुरुआत कर रहे हैं ashokpandey के साथ, बने रहें अंत तक, जिससे आपको Cyber Crime किस प्रकार के कौन-कौन से होते हैं आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी 2000 का अगर हम रेफरेंस लें तो सबसे पहले मैंने आपको बताया अनऑथराइज्ड एक्सेस एंड हैकिंग क्या होती है, जहां पर मैंने आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाया। दूसरा प्रकार होता है साइबर स्टॉकिंग। इसका क्या मतलब है? साइबर स्टॉकिंग का मतलब यह है कि एक टेक्नोलॉजी से संबंधित, टेक्नोलॉजी मतलब जो आजकल चल रही है, आपके मोबाइल फोन की टेक्नोलॉजी हो गई, आपके एंड्रॉइड फोन की हो गई, आपका जो इंटरनेट एक्सेस है, इतना बड़ा एक जो आपको सुविधा मिली हुई है, उसी का दुरुपयोग करते हुए लोगों को परेशान करना, किसी को थ्रेट करना, किसी को धमकी देना और अवैध तरीके से पैसों की उगाही करना, किसी को फॉल्स एक्विजिशंस लगाना, वेंडलाइज करना, उसकी आइडेंटिटी खराब करना, यही सारी चीजें क्या है, ये आपके साइबर स्टॉकिंग में आ जाती है। मतलब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके आप किसी व्यक्ति को, चाहे वो महिला है या पुरुष, आप उसे परेशान करें, ये साइबर स्टॉकिंग के दायरे में आ जाती है, जो कि पनिशेबल ऑफेंस है। वायरस अटैक्स के बारे में आपने सुना होगा। वायरस अटैक्स क्या होते हैं? वायरसेस का सीधा सा मतलब, आप कोरोना वायरस क्या है, एक छोटा सा वायरस आपके शरीर में प्रवेश करता है, वो अपने आप को मल्टीप्लाई कर लेता है, आपकी पूरी बॉडी में, आपके पूरे शरीर में, आपके पूरे शरीर के ऑर्गन्स में फैल जाता है और उससे आप काफी बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं, तकलीफ में आ सकते हैं। ऐसा ही अगर आपके कंप्यूटर या आपके लैपटॉप, आपके मोबाइल फोन के साथ में हो तो यही तो वायरस अटैक है। एक छोटा सा वायरस आया, उसने आपकी फाइल में अपने आप को कॉपी करना, मल्टीप्लाई करना शुरू कर दिया। एक छोटा सा था, बहुत बड़ा हो गया, आपके पूरे मोबाइल फोन, आपके लैप, लैपटॉप, आपके नेटवर्क को उसने फेल कर दिया, खराब कर दिया और जो आपके इंपॉर्टेंट डेटा आपके सर्वर, आपके नेटवर्क पे थे, उसे डिस्ट्रॉय कर दिया। ये किसी इंडिविजुअल के साथ हो सकता है, आपके साथ, मेरे साथ हो सकता है और किसी बड़े कंपनी या किसी बड़े ऑर्गेनाइजेशन या किसी ग्रुप के साथ में भी हो सकता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का नाम तो आपने सुना होगा। पेंडेमिक के ड्यूरेशन में क्या हुआ, कुछ साइबर अटैकर्स थे जिन्होंने वायरस का इस्तेमाल करके वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की वेबसाइट को ही ब्लॉक कर दिया, आपको अगर, अगर ध्यान हो। ऐसा कई डिफरेंट जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की वेबसाइट होती हैं उनके साथ में भी हो चुका है, वायरस अटैक किया जा चुका है, जिससे उनके जो इंफॉर्मेटिव डेटाज उन्होंने कलेक्ट करके रखे थे, प्रिवेंट करके रखे थे, वो खराब हो जाते हैं। तो ये सारा का सारा पनिशेबल ऑफेंस है और ये कहाँ कवर होता है? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 का जो हमारा कानून। अगला जो इसके Cyber crime है वो है फिशिंग। फिशिंग का क्या मतलब है? फिशिंग का मतलब ये समझ सकते हैं कि जैसे लोग मछली पकड़ते हैं, मछली पकड़ने के लिए एक दाना डाला जाता है, थोड़े देर इंतजार करते हैं, कोई फंस गया, उठाई, मछली खत्म। ऐसे ही फिशिंग होती है। जी हाँ, जो साइबर क्रिमिनल्स होते हैं वो इंतजार करते हैं कि वो आपको अपनी वेबसाइट पे, आपको अपने एंड्रॉयड एप्लीकेशन तक लेकर के जाएं और उसके बाद आपकी जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है एक्सट्रैक्ट कर सकें, जैसे पासवर्ड आपके क्रेडिट कार्ड से संबंधित, आपके डेबिट कार्ड यानी एटीएम से संबंधित, या आपका बैंक का लॉगिन आईडी पासवर्ड, इस प्रकार की जो ज़रूरी अकाउंट इंफॉर्मेशन होती है आपके बैंक से संबंधित, ये लेने के बाद में आपको वो थ्रेट करते हैं या डायरेक्टली आपको पता भी नहीं होता और यूपीआई के थ्रू आपके पैसे गायब हो जाते हैं, कभी दस हज़ार, कभी पचास हज़ार, कभी पाँच सौ रुपए। तो ये क्या है? ये एक फिशिंग का जरिया है। जी हाँ, मछली पकड़ने का एक तरीका है। आपको मछली के जैसे ट्रीट किया जाता है, पहले दाना डाला जाता है, जैसे ही आप दाने को पकड़ते हैं आप फंस जाते हैं, आपका पासवर्ड, आपके क्रेडिट कार्ड का डिटेल, आपके बैंक अकाउंट का डिटेल किसी दूसरे व्यक्ति के पास, साइबर क्रिमिनल या साइबर हैकर के पास पहुंच जाता है, जो उस इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके आपके बैंक में डिपॉजिट पैसे का इस्तेमाल कर लेता है, पैसे निकाल लेता है और आपके साथ हो जाता है फ्रॉड। तो इसे हम फिशिंग भी कहते हैं। ध्यान रखें कि बहुत ही सावधानी के साथ ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस आप करें। कभी भी आपको अगर डाउट है तो इस प्रकार के ट्रांजैक्शन ना करें, वो ज़्यादा बेहतर है। और भी जो माध्यम है उसे आप इस्तेमाल करें। ई कॉमर्स फ्रॉड के बारे में भी आपने सुना होगा। ई कॉमर्स फ्रॉड में जनरली ये होता है कि फेक वेबसाइट या फेक मर्चेंडाइज को आपको दिखाया जाता है, सर्विसेज दिखाई जाती है, सेल्स दिखाई जाती है, ऑक्शन दिखाई जाती है और आप उसमें फंस जाते हैं। एक मोबाइल फोन जिसकी वास्तविक कीमत अगर हम समझ लें कि पंद्रह हजार रुपए या दस हजार रुपए है, अगर आपको वो पांच हजार रुपए में मिले तो आप लेंगे या नहीं लेंगे? मेरे ख्याल से आप जरूर लेंगे। क्यों? क्योंकि वो सेल में बिक रहा है। मैं आपको ई कॉमर्स फ्रॉड के बारे में ही समझाना चाहता हूं। ऐसा ही होता है, आपको दिखाया कुछ जाता है और बेचा कुछ नहीं जाता, आपके पैसे ले लिए जाते हैं, सामान जो चीज है वो आपको डिलीवर ही नहीं होती है। यही है ई कॉमर्स फ्रॉड। जी हाँ, मोबाइल फ़ोन जिसकी वास्तविक कीमत दस हज़ार रुपये थी, आपको पाँच हज़ार रुपये में बेचा जाता है, लेकिन जैसे ही आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन या पेमेंट करते हैं वो चीज़ आपके घर तक नहीं पहुंचती, आपके साथ धोखाधड़ी हो गई और हो गए हैं आप ई कॉमर्स फ्रॉड के शिकार। ऐसा आपके साथ टी शर्ट, जीन्स, जो साड़ियां आप खरीदते हैं या कपड़े खरीदते हैं या और भी घर से संबंधित घरेलू आइटम्स होते हैं, आर्टिकल्स होते हैं, आप वो खरीदें और आपके साथ अगर इस प्रकार का फ्रॉड हो जाए तो ये एक तरीके से ई कॉमर्स फ्रॉड की श्रेणी में आता है। फिशिंग बता दिया आपको, ई कॉमर्स बता दिया, वायरस अटैक के बारे में हम लोगों ने बात कर ली। अब एक अलग तरीके का क्राइम जो कि सेक्सटॉर्शन, मैं हमेशा इस वजह से कहता हूं क्योंकि ये बहुत तेजी से इंडिया में बढ़ रहा है। सेक्सटॉर्शन में क्या होता है, आपके पास एक लिंक आता है, मैं अकेली हूं, मुझे आप बात कीजिए। आप बात करने के लिए जैसे ही जाएंगे, लिंक पे क्लिक करेंगे, एक लड़की आपको मिलेगी, आपसे बात करेगी, वो आपकी न्यूड फोटोग्राफ या वीडियो इंटीमेट कन्वर्सेशन के थ्रू ले लेगी। जी हाँ, अश्लीलता में आप प्रवेश करेंगे और उसके बाद आप अपने शारीरिक जो भी फोटोग्राफ है या वीडियो दे देंगे, उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रही होती है और फिर इन्हीं स्क्रीन रिकॉर्डिंग से संबंधित आपको किया जाता है ब्लैकमेल, आपसे निकाले जाते हैं पैसे। तो ये एक तरीके का सेक्सटॉर्शन है, यानी आपको सेक्स का झांसा देकर के पैसे एक्सटॉर्ट करना, इसको सेक्सटॉर्शन कहा जाता है। तो इस प्रकार के फ्रॉड हो रहे हैं। अब इससे बचें कैसे? इससे बचने के काफी सारे तरीके हैं। जी हाँ, सबसे पहला तो आपकी खुद की जागरूकता। मैं आपको वीडियो इस वजह से नहीं पहुंचा रहा हूं कि ये वीडियो मैं आप तक पहुंचा दूंगा तो मुझे यूट्यूब से कुछ कॉमर्शियल बेनिफिट्स हो जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये सारे बेनिफिट्स आपके लिए हैं कि आपको अगर इन सारे फ्रॉड्स के बारे में जानकारी होगी, अमूमन लोगों को होती भी है, लेकिन यदि नहीं है तो आपको इन सारे फ्रॉड्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए और आप कहीं फिशिंग का शिकार ना हो जाए, आपके ATM card, bank account details या ई कॉमर्स फ्रॉड या सेक्सटॉर्शन के चक्कर में आप फंस ना जाएं। इन्हीं से संबंधित आपको कानूनी प्रावधानों का भी जिक्र करना जरूरी है। मैं आपको बताऊंगा कि कितनी सजा का प्रावधान है, जो अपराधी हैं, अगर इस प्रकार के आपराधिक प्रवृत्ति में लिप्त हैं, उनको क्या सजा मिलेगी, इसके बारे में हम बात करेंगे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 का रेफरेंस लेके और इंडियन पिनल कोड जो आईपीसी है, आईपीसी का जिक्र करके। वीडियो लंबा हो जाएगा, मिलेंगे अगले वीडियो में, डिटेल में हम करेंगे बात। तब तक के लिए जो आपने कीमती महत्वपूर्ण समय मुझे दिया, इसके लिए आप सभी का धन्यवाद। जी हाँ, अगर आप किसी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए बात करना चाहें, व्हाट्सएप नंबर हमारे डिस्प्ले स्क्रीन में दिख रहा होगा, आप डायरेक्ट Appointment Booking कर सकते हैं। साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां से आप Appointment Booking करके भी मुझे बात कर सकते हैं। आप सभी सुरक्षित रहें, इसी कामना के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।